अगर आपके घर में भी LPG Gas Connection है तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत important होने वाली है इस वीडियो में मैं आपको Ministry of Petroleum and Natural Gas की तरब से आए हुए एक नए अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ Ministry of Petroleum की तरब से एक नया circular issue किया गया है सभी LPG consumers के लिए जिसमें बताया गया ही कि आपको 31st December 2023 से पहले अपनी EKYC समिट करनी होगी अगर आप 31st December 2023 से पहले अपनी EKYC नहीं करेंगे तो आपको जो हर महीने सबसिटी के नाम पर एक एमाउंट आपके बेंक अकांट में ट्रांसफर की जाती है वो रुख सकती है मतलब आपको सबसिटी मिलना बंद हो सकती है EKYC उन सभी LPG consumers को करनी होगी जिनका gas connection है चाहे उनके पास कोई भी gas connection हो जैसे की Indian gas, भारत gas या फिर हिंदुखान petroleum, HP gas सभी consumers को अपनी EKYC दोबारा से समिट करनी होगी फिर चाहे आपका आधार कार्ड भी update हो तब भी आपको दोबारा से अपनी EKYC समिट करनी होगी EKYC करने के आपके पास दो options है एक आप offline कर सकते हैं और दूसरा है online offline KYC आप अपनी direct gas agency यानि कि अपने distributor के पास से करवा सकते हैं आपको अपनी gas agency पर visit करना होगा वहाँ पर आपको अपनी LPG की passbook और साथ में अपना आधार कार्ड लेकर जाना होगा अगर आपके आधार कार्ड पर mobile number लिंक हुआ तो आपकी EKYC वो OTP के थुरू कर देंगे और अगर mobile number लिंक नहीं हुआ तो आप biometric के थुरू भी agency पर जाकर अपनी EKYC करवा सकते हैं और दूसरा option है online का अगर आप online अपनी EKYC सब्मिट करते हैं तो तब आपको अपनी gas agency यानि अपनी distributor के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है सिर्फ 5 मिनट में आप अपने mobile phone या फिर computer से अपनी EKYC कर सकते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको LPG Gaze EKYC online submit करने का complete process step by step दिखाने वाला हूँ तो चलिए शुरू करते हैं यह है myLPG portal जहां से आप अपने LPG Gaze connection की EKYC complete कर सकते हैं आपको किसी भी browser में type करना है myLPG.in तो आपके सामने यह portal open हो जाएगा यहाँ पर आपको तीनो LPG cylinders देखने को मिलेंगे जैसे कि भारत Gaze, HP यानि हिंदुस्तान petroleum Gaze और Indian Gaze तो अगर आपका भारत Gaze या फिर HP Gaze इन दोनों में से किसी का भी connection है तो आप इसी portal से जो है अपनी EKYC complete कर सकते हैं भारत Gaze और HP Gaze इन दोनों की EKYC करने का जो process है वो बिल्कुल same है थोड़ा बहुत आपको 19-20 जो है difference देखने को मिल सकता है लेकिन अगर आपका connection Indian में है तब आप यहाँ से अपनी EKYC complete नहीं कर पाएंगे तो आपको यहाँ पर अपना connection सेलेक्ट कर लेना है अगर आपका भारत Gaze में है तो आप भारत Gaze सेलेक्ट करेंगे और हिंदुस्तान Petroleum में है तो आप यहाँ पर HP Gaze सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेंगे HP अगर आप new user हैं, तो आपको पहले यहाँ पर registration करना होगा, तो यहाँ new user इस पर okay करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पर state select करेंगे, यहाँ पर district select करेंगे, यहाँ पर अपना distributor select करेंगे, जिस agency में भी आपका connection है, उसी agency को यहाँ पर आपको select कर لेना है, यहाँ पर अपना consumer number फिल करेंगे consumer number आपके guest की passbook के उपर भी लिखा हुआ होता है इसके बाद यहाँ पर registered mobile number फिल करेंगे जो आपके guest connection के साथ mobile number registered है वही number आपको यहाँ पर फिल करना है यहाँ पर यह capture code फिल करेंगे जैसा लिखा हुआ है, same to same fill कर देंगे, इसके बाद proceed करेंगे, आपके mobile number पे एक OTP send किया जाएगा, OTP fill करने के बाद submit करेंगे, अब यहाँ पर अपनी email ID fill करेंगे, यहाँ पर आपको एक password set करना होगा, password की guideline आप यहाँ पर देख सकते हैं, password should be between add to 12 characters, और password में आपका minimum 1 digit and 1 al alphabetic character होना चाहिए, यहाँ पर password दोबारा fill करेंगे, ताकि यह confirm हो जाए, इसके बाद submit करेंगे, account create हो गया है, अब account को activate करने के लिए हमें एक link send किया गया है email ID पर, इस तरह से आपको email ID पर एक link मिलेगा, इस link पर click करेंगे, and finally your account has been successfully activated, हमारा account successfully activate हो गया है, अब login करने के यहाँ click here to login, इस पर okay करेंगे, यहाँ डिरेक्ट यहाँ sign in पर भी click कर सकते हैं, अब यहाँ पर अपना mobile number या फिर email ID फिल करेंगे, यहाँ पर यह capture code फिल करेंगे, इसके बाद login इस पर okay करेंगे, यहाँ पर अपना password फिल करेंगे, जो भी password आपने set किया है, इसके बाद login, इसके बाद आप successfully login हो जाएंगे, अब यहाँ पर आप consumer की details देख सकते हैं, यहाँ पर 17 digit की LPG ID, यहाँ पर consumer status, active, यहाँ पर consumer number, name, address, pin code, mobile number, यह सारी details आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आधार number के last four digit और यहाँ पर bank account, IFSC code, यहाँ पर आपको और भी काफी सारी services म आपको देखने को मिल जाती है, considerate में आपके पास lender delivered हुआ है, और कितना payment आपने उस lender के लिए किया है, और उसकी जो subsidy amount है, वो कितनी subsidy amount आपके account में transfer की गई है, यह सारी details आप यहाँ पर देख पाएंगे, तो वैसे तो हमें यहाँ पर हमारा आधार card LPG account के साथ link दिखा रह अगर आपका आधार card पहले से link है, तब भी आपको अपनी EKYC दोबारा से update करवानी होगी, EKYC करनी के लिए आपको यहाँ आधार authentication इस पर ओके करना है, अब यहाँ पर आपको consent देना है, आपके आधार number से आपका authentication होगा और आपके data को use किया जाएगा EKYC के लिए, तो य यहाँ पर fill करेंगे, इसके बाद दोबारा से यहाँ पर यह capture fill करने के बाद authenticate करेंगे, and finally authenticated successfully हमारा आधार authentication successful हो चुका है, इसके बाद यहाँ आधार authentication इस पर आप दोबारा click करेंगे, तो यहाँ पर आपको दिखायागा your EKYC is already completed, तो हमारी जो EKYC हो complete हो चुकी है, तो आप भारत Gaze और HP Gaze की EKYC जो है online ही update कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास Indian का connection है, तो तब आपको जो है अपने mobile phone से अपनी EKYC को complete करना होगा, तो चलिए अब देख लेते हैं कि Indian की KYC आप कैसे complete करेंगे, Indian Gaze की KYC मोबाइल से update करने के लिए आपको दो applications की जुरूरत प करेंगे login और sign up, तो पहले आपको sign up पर okay करना है, अब यहाँ पर आपको अपनी कुछ basic details फिल करनी होगी, सबसे पहले यहाँ पर अपना mobile number फिल करेंगे, यहाँ पर email id, इसके बाद यहाँ पर first name और last name फिल करेंगे, अगर आपका single name है, तो आपको first name और last name दोनों में अप characters में रखना है, जिसमें आपको number, alphabet और special character का combination रखना होगा, तो password आप अपने name से बना सकते हैं, जो भी आपका name है, पहले आप अपना name फिल करेंगे, उसके बाद बीच में कोई भी एक special character दे देंगे, जैसे कि add the rate और उसके बाद number 123, इस तरीके से आपको कोई भी एक password यहा आपको कुछ इस तरह सी user interface देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर left and top side में आपको 3 line देखने को मिलेगी, इन 3 line पर ok करेंगे, इसके बाद यहाँ LPG का आपको एक option मिलेगा, इस पर ok करेंगे, अब यहाँ पर आपको 2 option मिलेगे, domestic connection और commercial connection, तो इसमें आपको domestic connection सेलेक्ट कर लेन है, apply view connection, इस पर ok करेंगे, अब यहाँ पर आपको first one option select रखना है, आधार KYC, details will be faced from your आधार, आपके आधार कार्ड से यहाँ पर सारी details को फेच किया जाएगा, आपकी KYC के लिए, इसको select रखेंगे, और next करेंगे, इसके बाद यहाँ पर अपना आधार number fill करेंगे, और consent द इसी address को अपने LPG connection के साथ update करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको update address का एक option मिलेगा, इसको आपको tick करना होगा, फिर आपका LPG cylinder है, वो इसी address पर deliver किया जाएगा, और अगर address आपको update नहीं करना है, तो आप इसको direct submit करेंगे, जैसी आप इसको submit करेंगे, तो आपकी KYC जो नॉर्मली 24 hours से लेके 48 hours तक का time लग जाता है, आपकी KYC approved हुई है या फिर नहीं हुई है, उसका status चेक करने के लिए आपको जो है, टॉप एंड लेफ्ट साइड में आपको 3 line परोके करना है, इसके बाद यहाँ पर select करेंगे my profile, इस परोके करेंगे, अब यहाँ पर आपक KYC का जो भी current status होगा, वो आपको यहाँ पर show हो जाएगा, जैसी कि यहाँ status अभी दिखा रहा है in progress, जब आपके distributor इसको approved कर देंगे, तो यहाँ पर आपको approved दिखाएगा, और आपकी KYC जो है वो complete हो जाएगी, इस तरह से आपनी KYC online submit कर सकते हैं, फिर चाहे आपके पास को पासी useful रहा होगा, अगर वीडियो पसंद आया है तो don't forget to like, share and subscribe, और इस वीडियो से related आपका कोई भी question या confusion है तो आप comment करके पो सकते हैं, so see you in the next video, till then take care, keep smiling and have fun. कर सकते हैं, so see you in the next video, till then take care, keep smiling and have fun.